हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है अपने चैनल The Real Report में। दोस्तों, इस चैनल पे दी जाने वाली सभी जानकारियाँ बिल्कुल संपूर्ण, सटीक और कारगर होती है। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे khadirarishta syrup के बारे में। इस सिरप को लेने से आपको क्या-क्या फ़ायदे होंगे, इसे लेने का सही समय क्या है, इसकी सही मात्रा, डोज क्या है और किस तरीके से आपको लेना है और किन-किन लोगों को ये लेना चाहिए, किन-किन लोगों को ये नहीं लेना चाहिए, क्या आपको इस सिरप की ज़रूरत है और ये आपको कहाँ मिलेगी, ये सभी सवाल के जवाब आपको इसी वीडियो में मिल जाएंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। khadirarishta syrup एक हर्बल तरल आयुर्वेदिक दवा है। वैकल्पिक रूप से इसके बहुत नाम है, खदिरारिष्टम और खदिरारिष्ट के नाम से भी ये जाना जाता है। खदिरारिष्ट तरल गहरे भूरे रंग का होता है और यह बिना किसी झाग के साफ हो जाता है। इसका स्वाद कसेला होता है। यह आयुर्वेदिक फॉर्मूला त्वचा, खून और आंतों पर एक शक्तिशाली प्रभाव डालता है और अंदर से इसे ठीक करता है और इसका इलाज करता है। तो khadirarishta के कुछ लाभ हैं, फ़ायदे क्या-क्या हैं वो चलिए जान लेते हैं। जिन लोगों को मुहासे दाने आ जाते हैं उनके लिए बहुत अच्छा है। khadirarishta मुहासों में बैक्टीरिया को बढ़ने से रोक लेता है और ठीक होने के लिए तेज करता है। यह खून को साफ करता है। खून को साफ करेंगे, बैक्टीरिया अपने आप साफ हो जाएंगे और विषाक्त पदार्थ बनने को कम करता है, मतलब बैक्टीरिया को उसी वक्त रोक देता है जो मुहासे और खील बिल्कुल रुक जाते हैं, जो बढ़ने लगते हैं धीरे धीरे वो बिल्कुल अपने आप कम हो जाते हैं। khadirarishta गांठ या स्टिक दाव, मतलब कुछ लोगों को ब्लैक हेड्स होते हैं, वाइट हेड्स होते हैं, इन सब के लिए भी ये बहुत अच्छा रिजल्ट आपको धीरे धीरे ये कम होते जाएंगे। अगर आप khadirarishta का सिरप का सेवन करना धीरे धीरे स्टार्ट करोगे तो धीरे धीरे ये बिल्कुल कम हो जाएंगे। ये तेल के बनने को कम करता है। जो कील मुहासे होते हैं उसके अंदर जो हम तेल ऑयली चीज़ें खाते हैं, आप नोटिस करना ऑयली चीज़ें खाने से मुहासे कील ना बढ़ जाते हैं क्योंकि उसके अंदर ऑयली बढ़ जाता है ऑयल, इस वजह से तो उसके अंदर कील मुहासे के अंदर जो ऑयल बनता है उसे ये कम कर देता है, जिसकी वजह से आपके फोड़े फुंसियाँ और मुहासे बिल्कुल कम हो जाते हैं। ये खून को साफ कर लेता है। इसके अंदर वो गुण होते हैं जो खून को साफ कर पुराने से पुराने त्वचा रोगों को बिल्कुल ठीक करता है।
Anti inflammatory activity, Khadirarishta में ऐसे गुण होते हैं एंटी इन्फ्लामेटरी गुण, त्वचा में कहीं भी समस्या हो, कितनी भी समस्या हो, ये उसे बिल्कुल ठीक करता है। और कुछ लोगों को स्वास्थ्य के संबंधित समस्याएं होती है, ये अस्थमा, जुकाम जैसी सांस फूलना समस्याओं का समाधान करता है। उन लक्षणों को दूर करने में उपयोगी, जैसे वायु मार्ग का संकुचित होना, ब्रोंकियल ब्रोन ब्रोंकियल इंजेक कंजेक्शन, सांस की तकलीफ आदि, इन सब में ये अच्छा प्रभाव डालता है। अच्छा पाचन स्वास्थ्य, खदिरारिष्ट के सेवन से आपको कब्ज की समस्या दूर हो सकती है। कुछ लोगों को कब्ज में जो मल है बहुत हार्ड आता है, वो मल को ये नर्म बनाता है और पेट के अंदर जो कीड़े हैं उसको भी ये ख़त्म करता है। कुछ लोगों को gastric problem रहती है, गैस बनना, डकार आना, उसमें भी इसका बहुत अच्छा रिजल्ट है। लीवर के विकार का इलाज, khadirarishta सिरप के अंदर ऐसे पदार्थ होते हैं जो विषैले पदार्थों को हटाकर साफ करता है। यह पीलिया जैसे रोगों में भी बहुत अच्छा रिजल्ट देता है और इसके अंदर मौजूद सिरोसिस और लीवर कार्नोसिस को रोकता है। हार्ट के लिए ये टॉनिक माना जाता है। khadirarishta सिरप आपके हार्ट के लिए बहुत ही अच्छा माना गया है, क्योंकि हार्ट के अंदर होने वाले जो डिजीज़ हैं, जो बीमारियां हैं, उसके अंदर भी अवरोधक का काम करता है। वो बीमारियां होने से ये रोकता है। एंटीऑक्सीडेंट के रूप में भी ये काम करता है, जो शरीर में हानिकारक तत्व है उसे मुक्त करता है और आपका मेटाबॉलिज्म भी अच्छा बनाता है और शरीर में होने वाले सभी इन्फेक्शन को भी ये कम करता है। एंड यह मानव शरीर में एक इन्फ्ला एंटी इन्फ्लामेटरी के एजेंट के रूप में भी काम करता है, जो आपकी आपकी जो इम्यून सिस्टम है वो धीरे धीरे बूस्ट करता है। और कृमिनाशक, कुछ लोगों को पेट में कीड़े हो जाते हैं, ये सारी प्रॉब्लम्स होती है, उसके अंदर भी इसका बहुत अच्छा रिजल्ट है, जो पेट के कीड़ों को ये मारता है। चलिए अभी मैं आपको बता देता हूँ कि ये आपको मिलेगी कहाँ। तो ये आपको आपके शहर में कोई भी पंसा मतलब आयुर्वेदिक दुकान है, आयुर्वेदिक दवाओं की दुकान है, उसके वहाँ मिल जाएंगी। अगर ना मिले तो ONLINE भी आप मंगा सकते हो। बहुत सी कंपनियां इसे बनाती है, दूध पापेश्वर, बैद्यनाथ, पतंजलि, बहुत सी ब्रांड इसे बनाती है। चलिए अभी मैं इसके सेवन की बात करता हूँ। तो ये आपको किस तरीके से लेनी है, आप खाना खाने के बाद 15 या 20 मिनट के बाद आप 15 एम एल या 20 एम एल इसे ले सकते हैं गुनगुने पानी के साथ। गुनगुना पानी कितना लेना है वो भी सेम मात्रा में 15 या 20 एम एल की मात्रा में लेना है, हल्का गुनगुना पानी और इसे मिक्स कर पी लेना है। और इसका दोपहर खाना खाने के बाद, खाना खाने के 20 मिनट के बाद इसका सेवन करना है और रात में भी इसका खाना खाने के 20 मिनट के बाद इसका सेवन करना है। कहाँ मिलना है, कहाँ मिलता है ये भी मैंने आपको बता दिया, कितनी ब्रांड इसे सेल करती है वो भी मैंने आपको बता दिया, और डोज क्या है वो भी अभी हम बात करेंगे, किन किन लोगों को ये लेना चाहिए, किन किन लोगों को ये नहीं लेना चाहिए और कब नहीं लेना है। तो आपको ये भूखे पेट, खाना खाने से पहले आपको इसे कभी नहीं लेना है। याद रखिए, भूखे पेट आपको कभी भी इसका उपयोग नहीं करना है। और जिन लोगों को डायबिटीज़ ज़्यादा है, ठीक है, शुगर, हाई शुगर है, उन लोगों को ये बिल्कुल नहीं लेना है। गर्भवती महिलाओं को ये नहीं देना है, बच्चों को भी ये नहीं देना है। और बाकी सभी लोग इसका सेवन कर सकते हैं। ये आपकी बॉडी को फ़ायदा ही करेगा क्योंकि ये एक आयुर्वेदिक औषधि है, आयुर्वेदिक टॉनिक है। और दोस्तों कोई भी सवाल हो आप कमेंट बॉक्स में लिख के हमें ज़रूर बताएं। अगर आप नए हो इस चैनल पे तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल पे और भी बहुत से वीडियोस हैं आयुर्वेदिक औषधियों के बारे में, तो आप बिल्कुल से उसे देख सकते हैं। और कुछ भी कन्फ्यूज़न रहे तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। ठीक है दोस्तों, थैंक यू।